Hello friends, welcome to Technical TalkZ. दोस्तों, अगर आपने अपना एड्रेस बदल दिया है और अगर आप चाहते हैं कि आप अपने voter id card में अपना address change करवा लें, तो इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं कि आप वो कैसे कर सकते हैं। आप voter card में एड्रेस ऑनलाइन चेंज करवा सकते हैं, आपको कहीं पर भी जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
सबसे पहले आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में चले जाना है, वहाँ पर आपको वोटर पोर्टल की ये जो लिंक है वो मिल जाएगी। दोस्तों, हम इसी वेबसाइट के ज़रिए एप्लीकेशन करने वाले हैं। अगर हम चाहें तो वोटर हेल्पलाइन ऐप की मदद से भी ये कर सकते हैं, लेकिन वो ऐप कभी काम करती है और कभी वहाँ पर कोई ना कोई एरर आती रहती है। तो हम इस साइट की मदद से ही करने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पर हमें कोई एरर देखने को नहीं मिलेगी। तो आप जैसे ही लिंक पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके पास कुछ इस तरह का यूज़र इंटरफेस आ जाएगा। तो सबसे पहले तो अगर आपके पास वोटर पोर्टल का अकाउंट नहीं है तो आपको अकाउंट क्रिएट करना होगा। उसके लिए यहाँ पर आपको क्रिएट अन अकाउंट इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अकाउंट क्रिएट आप दो तरीके से कर सकते हैं, ईमेल आईडी के ज़रिए और अपने मोबाइल के ज़रिए। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप मोबाइल के ज़रिए कीजिए। यहाँ पर आप अपना वो वाला मोबाइल एंटर कर जिसके ऊपर आप ओटीपी पा सके। ये ज़रूरी नहीं है कि आप जिसका एप्लीकेशन कर रहे हैं उसका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर ही डालें, आप किसी भी नंबर से रजिस्टर कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर अपना नंबर डाल देता हूँ। नंबर एंटर करके यहाँ पर सेंड ओटीपी कर देंगे। आपके उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड कर दिया जाएगा। वो ओटीपी यहाँ पर आपको एंटर कर देना है और यहाँ पर वेरीफाई कर देंगे। इस तरह का यूजर इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर से आपको अपना पासवर्ड क्रिएट कर लेना है। आपको यहाँ पर आपको कोई ऐसा पासवर्ड क्रिएट करना होगा जिसमें कैपिटल का अल्फ़ाबेट आ जाता है, स्मॉल एबीसीडी का अल्फ़ाबेट भी आ जाता है और नंबर्स भी आ जाते हैं और कम से कम एक स्पेशल कैरेक्टर भी होना चाहिए। एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पर साइड में आपको दिख रहा होगा इस तरह का आपको एक पासवर्ड क्रिएट कर लेना है और वही पासवर्ड यहाँ पर आप एक बार एक और बार एंटर कर देंगे और यहाँ पर आपको इस कैप्चा का जो भी वैल्यू होता है वो एंटर करना होगा। जैसे कि मेरे केस में है 25 प्लस तीन कितना होता है, तो मुझे उसकी वैल्यू यहाँ पर एंटर करनी है, तो वो होती है 28। और उसके बाद यहाँ पर नीचे दोस्तों आपको इस टर्म्स एंड कंडीशन वाले बॉक्स को टिक कर देना है। मैंने सभी डिटेल्स जो है वो फिल कर दी है। तो चलिए अभी आपको यहाँ पर क्रिएट अकाउंट इसके ऊपर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको वेलकम इसके ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर से आपको आपकी बेसिक डिटेल्स एंटर करनी होगी, जैसे कि आपका नेम, आपका सरनेम, आपका स्टेट जो भी है वो आपको यहाँ पर से सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर से आपको आपका जेंडर जो भी है वो सिलेक्ट कर लेना है। तो इतनी सभी डिटेल्स एंटर करने के बाद नीचे आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो अभी हमें अपने voter id card में address change करना है। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस जो है वो मिल जाएंगे। जैसे कि सबसे पहला है apply for new voter ID और उसके बाजू में है यहाँ पर, तो मैं थोड़ा सा स्लाइड कर लेता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं शिफ्टिंग ऑफ रेसिडेंस और करेक्शन ऑफ एंट्रीज। तो हमें अपना जो रेसिडेंस है वो शिफ्ट ही करना है, यानी कि हमारा एड्रेस जो है वो चेंज ही करना है। तो उसके लिए यहाँ पर हमें क्लिक कर देना है।
यहाँ नीचे let start कर दीजिए। यहाँ पर हमें पूछ रहा है कि क्या आपके पास ऑलरेडी voter id card है, तो हमारे पास voter id card तो है ही, हमें सिर्फ address change करना है। तो उसके लिए हमें यहाँ पर येस पर क्लिक कर देना है। अगर आपके पास voter id card नहीं है फिर भी आप एप्लीकेशन कर सकते हैं, उस केस में आपको नो पर क्लिक करना होगा, लेकिन हमारे पास है तो हम यहाँ पर येस पर कर देंगे। यहाँ पर हम अपना voter id card का नंबर एंटर करके फेच डिटेल्स पर क्लिक कर देंगे। यहाँ प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे। आपके voter id card के ऊपर से आपकी जो डिटेल्स है वो फेच कर ली जाएगी। आपकी डिटेल्स यहाँ पर आपको दिखाई दे जाएगी। आपको एक बार कंफर्म कर लेना है नेम के ऊपर से कि ये आपका ही voter id card है या फिर नहीं। अगर आपका ही voter id card है तो नीचे स्लाइड करके नीचे सेव एंड कंटिन्यू कर देंगे। यहाँ पर हमें चार ऑप्शंस दिए गए हैं, जिसमें सबसे पहला है शिफ्टिंग ऑफ रेसिडेंस। हमें अपना जो एड्रेस है वो चेंज करना है तो हमें सबसे पहला ही ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना है। हमारे ये काम के तीन ऑप्शन नहीं है क्योंकि हमें सिर्फ एड्रेस ही चेंज करना है, तो मैंने ये सिलेक्ट कर लिया है, आप भी कर लेंगे और नीचे सेव एंड कंटिन्यू कर देंगे। यहाँ पर सबसे पहले तो आपको आपका जो भी स्टेट है वो सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर से आप अपना डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पर से आपकी जो भी असेंबली रहती है वो यहाँ पर से आपको सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपको सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर से आपको आपका नया एड्रेस जो है वो फिल करना है, लेकिन आप जो डॉक्यूमेंट अपलोड करने वाले हैं इस एप्लीकेशन के साथ, चाहे वो आधार कार्ड हो या फिर रेशन कार्ड हो या फिर बिल हो या फिर कोई अदर हो, उसमें जिस तरह आपका एड्रेस है उसी तरह यहाँ पर आपको फिल करना है, वो दोनों सेम ही होना चाहिए। तो यहाँ पर सबसे पहला है हाउस नंबर। यहाँ पर आप अपना हाउस नंबर एंटर कर देंगे। ये एड्रेस में हाउस नंबर नहीं लिखा है तो उसके बाद जो भी एड्रेस में है वो आप सीधा ही यहाँ पर टाइप कर सकते हैं। यहाँ पर आपको तो हाउस नंबर ऐड करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो आप जैसे ही हाउस नंबर या फिर एड्रेस डालते हैं तो वो अपनी रीजनल लैंग्वेज में यहाँ पर अपने आप ही आ जाएगा। लेकिन यहाँ पर जो रीजनल लैंग्वेज में आता है उसमें कभी-कभी दिक्कत रहती है क्योंकि ये सक्सेसफुल नहीं है। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, सीधा आप यहाँ पर एडिट नहीं कर सकेंगे। तो आपको क्या करना होगा, सबसे पहले तो आपको कोई भी एप्लीकेशन व्हाट्सएप या फिर नोट्स वगैरह ओपन कर लेनी है, जैसे कि मैंने यहाँ पर ओपन कर ली है। और यहाँ पर आपको आपका जो रीजनल लैंग्वेज में वो एड्रेस रहता है वो पार्ट जो भी जिस तरह लिखा जाता है वो आपको यहाँ पर लिख देना है। टाइप करने के बाद यहाँ पर से आपको इसको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद वापस से आपको साइट पर चले जाना है और यहाँ पर आप कर आप जैसे ही ऊपर टच करेंगे तो नीचे टाइप करने का जो ऑप्शन है वो ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर सिंपली आपको सिलेक्ट ऑल करके आपने जो कॉपी किया था उसको यहाँ पर पेस्ट कर देना है। आपको इसी तरह करना होगा क्योंकि यहाँ पर जो आप कीबोर्ड मिलेगा।
साइट का वो ठीक से काम नहीं कर रहा होगा, तो आपको इस तरह कर देना है। और इसी तरह यहाँ पर आपको आपकी स्ट्रीट एरिया लोकेलिटी जो है वो आपको यहाँ पर टाइप कर देनी है। आप जैसे ही यहाँ पर इंग्लिश में टाइप करेंगे तो आपकी रीजनल लैंग्वेज में यहाँ पर ऑटोमेटिक टाइप हो जाएगा। लेकिन जैसे कि मैंने आपको बताया रीजनल लैंग्वेज में सही टाइप नहीं होगा तो आपको वापस से व्हाट्सएप या फिर ऐसी कोई नोट्स ऐप वगैरह ओपन कर लेनी है जहाँ पर आप ठीक से टाइप करें और यहाँ पर से टाइप करके कॉपी करके वापस से यहाँ पर ये रीजनल लैंग्वेज वाले कॉलम में आपको वो पेस्ट कर देना है, तो आपका जो एड्रेस है वो सही से यहाँ पर आ जाएगा। तो मैंने यहाँ पर अपना बाकी वाला एड्रेस जो है वो इंग्लिश में और रीजनल लैंग्वेज में ऐड कर दिया है और साथ ही साथ मेरी जो पोस्ट ऑफिस पड़ती है वो भी एंटर कर दिया है और यहाँ पर रीजनल लैंग्वेज में भी वो ऐड कर दी है। दोस्तों यहाँ पर आपको आपकी जो भी पोस्ट ऑफिस आपके एरिया की लागू पड़ती है वो यहाँ पर आपको एंटर कर देना है और उसके बाद नीचे स्लाइड करके यहाँ पर आपको आपका टाउन या फिर विलेज जो भी है वो यहाँ पर आपको टाइप कर देना है, जो कि यहाँ पर रीजनल लैंग्वेज में आ जाएगा। अगर वो सही से नहीं लिखा हुआ आते हैं तो मैंने आपको जो ट्रिक बताई उसके ज़रिए आपको रीजनल लैंग्वेज में यहाँ पर अपना जो विलेज या फिर टाउन है वो ऐड कर देना है। और यहाँ पर आपको आपका जो तहसील है वो सिलेक्ट कर लेना है और उसी तरह यहाँ पर आपको आपका तहसील, तालुका या फिर मंडल ब्लॉक जो भी आपके यहाँ बोलते हैं वो आपको यहाँ पर टाइप कर देना है और वो यहाँ पर आपकी रीजनल लैंग्वेज में आ जाएगा। यहाँ पर से आपको आपके एरिया टाइप को सिलेक्ट कर लेना है, वो सिटी है, टाउन है या फिर विलेज है, और आप अपना पिन कोड एंटर कर देंगे और नीचे आपको इस तरह का ऑप्शन शो हो जाएगा, एंटर your constituency manually, जिसके ऊपर यहाँ पर एक ये जो सर्कल आप देख रहे हैं यस का निशान, इस तरह का आपके पास एक सर्कल होगा जिसके ऊपर आपको टिक कर देना है। आप जैसे ही टिक करेंगे उसके बाद आपके पास कुछ इस तरह का यस वाला सिंबल जो है वो हरे रंग में आ जाएगा, जो कि पहले नहीं होगा। मैंने ऑलरेडी इसको टिक कर रखा है। जैसे आप यहाँ पर टिक कर देंगे तो ये सभी ऑप्शन जो है वो आपके पास खुल जाएंगे। तो यहाँ पर से आपको सीधा नीचे स्लाइड कर देना है। यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन हो गए। अगर आपके पास आधार कार्ड है तो यहाँ पर आपको yes I have Aadhaar number इसके ऊपर क्लिक कर देना है और अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो I am not able to furnish my Aadhaar number इसके ऊपर क्लिक कर देना है। लेकिन हर किसी के पास अभी आधार कार्ड तो होता ही है, तो हमें यहाँ पर yes I have Aadhaar number इसके ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर जो भी है वो एंटर कर देना है। आधार नंबर एंटर करने के बाद आपको नीचे स्लाइड कर देना है। यहाँ पर आपको एक एड्रेस प्रूफ सिलेक्ट करना होगा जो कि आपको यहाँ पर अपलोड करना है। यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि आप आधार कार्ड, पोस्ट ऑफिस की बुक, पासबुक आप एंटर कर सकते हैं, इंडियन पासपोर्ट भी आप अपलोड कर सकते हैं। उसके अलावा भी यहाँ पर आपको काफ़ी सारे जो ऑप्शंस है वो मिल जाएंगे, जैसे कि इलेक्ट्रिसिटी बिल भी आप अपलोड कर सकते हैं, गैस कनेक्शन बिल भी आप अपलोड कर सकते हैं।
दोस्तों यहाँ पर आपको जो डॉक्यूमेंट की लिस्ट दी गई है उसके अलावा अगर आप कुछ अपलोड करना चाहते हैं तो उसके लिए यहाँ पर आप अदर ऑप्शन पर टिक कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर लिस्ट में रेशन कार्ड का नाम नहीं है और मैं रेशन कार्ड के ज़रिए ही ये एड्रेस जो है वो चेंज करने वाला हूँ, तो उसके लिए मैंने यहाँ पर अदर पर क्लिक कर दिया है। आप जैसे ही अदर पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके पास ये वाला ऑप्शन खुल जाएगा, रेसिडेंस प्रूफ नेम। तो यहाँ पर आपको सिंपली आपका एड्रेस प्रूफ का जो भी नेम है वो एंटर कर दिया है। जैसे कि मैं रेशन कार्ड अपलोड करने वाला हूँ तो मैंने यहाँ पर टाइप कर दिया कि रेशन कार्ड। उसके बाद आपको नीचे स्लाइड कर देना है। यहाँ पर सिलेक्ट फाइल टू अपलोड पर से आपको आपका जो भी प्रूफ जो कि आप अपलोड करना चाहते हैं उसको सिलेक्ट कर लेना है।
जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने अपने रेशन कार्ड का फ़ोटो जो है वो अपलोड कर लिया है। दोस्तों याद रखिएगा यहाँ पर आप जो फाइल अपलोड करें कोई वो जेपीजी या फिर जेपीजी फॉर्मेट में होनी चाहिए और फाइल का जो नेम है वो एकदम ही क्लियर होना चाहिए, यानी कि उसमें कोई भी स्पेशल कैरेक्टर, डैश, अंडरस्कोर वगैरह भी नहीं होने चाहिए। अगर वो होंगे फिर भी आपकी फ़ाइल अपलोड नहीं होगी। और अगर आपकी फ़ाइल जेपीजी फॉर्मेट में है फिर भी अपलोड नहीं हो रही है तो आपको सिंपली गूगल पे जाना है और वहाँ पर सर्च करना है जेपीजी टू जेपीईजी। तो आपको आपकी फ़ाइल जेपीजी से जेपीईजी में कन्वर्ट करनी है। उसके बाद अगर आपके फाइल नेम में भी कोई स्पेशल कैरेक्टर है तो वो हटाकर आपको अपलोड करना है, तो आपकी जो फाइल है वो सक्सेसफुली अपलोड हो जाएगी। और जैसे कि मैंने बताया ये जो फाइल है वो दो एम बी से कम साइज़ की होनी चाहिए। जैसे कि मेरी जो साइज़ है वो 68 के बी की है। फाइल अपलोड करने के बाद यहाँ पर आपको पास लिखा हुआ आएगा well done, your file has been uploaded, और यहाँ पर सेव एंड कंटिन्यू कर देना है। तो कुछ इस तरह का यूज़र इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपका नेम और सरनेम होगा और यहाँ पर नेम और सरनेम आपकी रीजनल लैंग्वेज में होगा। अगर रीजनल लैंग्वेज में कोई मिस्टेक है तो यहाँ पर आप उसको सुधार कर सकते हैं, जो कि मैंने ट्रिक आपको बताई थी। और यहाँ पर आपके रिलेटिव का नेम होगा, यानी कि आपके फादर का या फिर पति का हो सकता है। और यहाँ पर रीजनल लैंग्वेज में उनका नेम होगा। यहाँ पर रीजनल लैंग्वेज में आप सुधार कर सकते हैं अगर कोई भूल है तो, जिस तरह से मैंने आपको बताया था तो उस तरह से मैं भी यहाँ पर सुधार करने वाला हूँ, क्योंकि मेरे में भी मिस्टेक है। तो ये सभी करके आपको यहाँ पर सेव एंड कंटिन्यू इसके ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर से आप नीचे स्लाइड कर लेंगे और नीचे यहाँ पर I accept इसके ऊपर क्लिक कर देंगे और नीचे सेव एंड कंटिन्यू इसके ऊपर क्लिक कर देना है। कुछ इस तरह का यूज़र इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपका एड्रेस लिखा होगा और यहाँ पर पूछा गया है कि आप नीचे दिए गए एड्रेस पर कब से रह रहे हैं, तो आप जितने साल या फिर जितने मंथ से रह रहे हैं वो आपको यहाँ पर एंटर करना है। तो अगर मैं यहाँ पर ईयर या मंथ पर क्लिक करता हूँ तो अभी ये वर्क नहीं कर रहा है। ऐसी अगर कोई प्रॉब्लम आती है दोस्तों तो अगर आप, अ, मोबाइल से कर रहे हैं ये एप्लीकेशन तो आपको डेस्कटॉप मोड जो है वो अनेबल कर देना है। अगर आप पीसी से कर रहे होगे तो ये प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। तो चलिए मैं अभी यहाँ पर से डेस्कटॉप मोड को अनेबल कर देता हूँ।
और यहाँ पर से मुझे आ, साल जो है वो सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पर जितने साल से रह रहा हूँ, जिस आ, साल से रह रहा हूँ वो यहाँ पर मुझे ऐड कर देना है। तो चलिए मैं अभी वो कर देता हूँ। उसके बाद नीचे स्लाइड करके यहाँ पर आपको आपके प्लेस का नेम एंटर कर देना है, जो भी विलेज है या फिर सिटी है। तो चलिए वो भी मैं कर देता हूँ। मैंने डिटेल्स एंटर कर दी है। आप जिस साल से रह रहे हैं वो यहाँ पर साल एंटर करना है, उसके जो भी मंथ से रह रहे हैं वो मंथ यहाँ पर एंटर करना है और यहाँ पर अपने सिटी या विलेज का नेम एंटर कर देना है। इतना करने के बाद यहाँ पर नीचे आपको सेवन कंटिन्यू इसके ऊपर क्लिक कर देना है और आपकी एप्लीकेशन का प्रीव्यू आपको यहाँ पर शो कर दिया जाएगा। इस प्रीव्यू को आपको एक बार ठीक से देख लेना है, आपकी कोई गलत डिटेल तो एंटर नहीं हुई है। अगर ये सही है तो आपको नीचे स्लाइड करके यहाँ पर लास्ट में आपको दिख रहा होगा सबमिट का ऑप्शन, तो यहाँ पर नीचे आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही सबमिट पर क्लिक करोगे तो आपके पास कुछ इस तरह का यूज़र इंटरफेस आ जाएगा जिसका आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर मुझे एक रेफरेंस नंबर जो है दिया गया है। इस रेफरेंस नंबर के ज़रिए आप अपने एप्लीकेशन के स्टेटस को ट्रैक कर सकते हैं। चलिए अभी हम जानते हैं कि उसको आपको कैसे ट्रैक करना है। उसके लिए दोस्तों आपको आ, साइट पर जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको सिंपली प्ले स्टोर ओपन कर लेना है और यहाँ पर से आपको एप्लीकेशन सर्च कर लेनी है वोटर हेल्पलाइन और आपको इसको ओपन करके इसमें आपको लॉगिन कर लेना है। एप्लीकेशन ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको थ्री लाइंस मिल जाएगी एक्सप्लोर वाली, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको स्टेटस ऑफ एप्लीकेशन इसके ऊपर क्लिक कर देना है और आपको जो रेफरेंस आईडी मिला था वो यहाँ पर आपको पेस्ट कर देना है और यहाँ पर ट्रैक स्टेटस पर क्लिक कर देना है और आपको आपकी एप्लीकेशन का स्टेटस यहाँ पर शो कर दिया जाएगा। अभी अभी एप्लीकेशन जो है वो सबमिट हुई है, उसके बाद बीएलओ अपॉइंट होगा, उसके बाद फील्ड वेरीफाई होगा और अगर आपकी डिटेल्स सही होगी तो वो एक्सेप्ट हो जाएगा। तो दोस्तों मैंने और एक एप्लीकेशन ओपन कर ली है जो कि मैंने पहले एक रिलेटिव की सबमिट की थी और वो एक्सेप्ट भी हो चुकी है। तो दोस्तों यहाँ पर आप जैसे कि देख सकते हैं मैंने एप्लीकेशन सबमिट की थी सितंबर 2022 को, उसके बाद बीएलओ अपॉइंट हुआ, उसके बाद फील्ड वेरीफाई होगा और उसके बाद एक्सेप्ट हो चुकी है। ये किस डेट को एक्सेप्ट हुई है वो भी मुझे यहाँ पर शो हो रहा है। तो दोस्तों कुछ इस तरह आपको आपके voter id में address change करने के लिए online अप्लाई करना है। वीडियो।
तो दोस्तों ये था हमारा वीडियो। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर से कर लीजिएगा और अगर आपको कुछ कंफ्यूजन है तो आप मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं।